परिचय त्योहार का अर्थ है किसी दिन भोज देना और उत्सव मनाना जब हम बच्चे थे तब हमारे दिमाग में त्योहार का नाम सुनते ही छुट्टी और मिठाई का ख्यालाता था जो की खूब मनुरंजक होता था भारत विभिन धर्मों का देश होने के कारण यहां बहुत से त्योहार होते हैं आईए इस पाठ में भारत में मनाए जाने वाले विभिन त्योहारों के बारे में जाने आओ सीखें त्योहार के बारे में बताना राश्ट्रिय, धार्मिक और फसलिय त्योहार के बीच विभेद करना राश्ट्रिय, धार्मिक और फसलिय त्योहारों की विशेश्टाएं बताना त्योहार त्योहार उत्सव मनाने का अवसर होते हैं कुछ त्योहार एक दिन चलते हैं और कुछ कई दिन या हफ़ते भर भी चलते हैं। त्योहार का समय खुशी का समय होता है। त्योहार के दौरान हम अपने घरों को साफ करते हैं और सजाते हैं। नए कपड़े पहनते हैं। भगवान की प्रार्थना करते हैं। दोस्तों और रिश्टेदारों को उपहार देते हैं, स्वादिष्ट भोजन का आनंद लेते हैं, त्योहारों को मुख्य तहत तीन श्रेणियों में बाटा जा सकता है, राष्ट्रिय त्योहार, धार्मिक त्योहार, फसलिय त्योहार, राष्ट्रिय त्योहार, राष्ट्रिय त्योहार पूरे राष्ट द्वारा मनाय जाते हैं, भारत में बहुत उत्साह के साथ मनाय जाने वाले कुछ राष्ट्रिय त्योहार हैं, स्वतंत्रता दिवस, गनतंत्र दिवस, गांधी जयंती और बाल दिवस, हम प्रत्येक वर्ष 26 जन्वरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं इसी दिन भारत का सम्विधान लागू हुआ था स्वतंत्रता दिवस प्रत्येक वर्ष 15 अगस्त को मनाया जाता है इस दिन भारत को अंग्रेजों से आजादी मिली थी गांधी जयन्ती हम प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर को गांधी जयन्ती मनाते हैं इस दिन हमारे देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म दिवस होता है जिन्होंने भारत को अंग्रेजों से आजादी दिलाने में महत्वण्ड भूमिका निभाई थी बाल दिवस धार्मिक त्योहार रक्षा बंधन एक अन्य हिंदू त्योहार है यह अच्छाई की बुराई पर जीत का प्रतीक है ऐसी मान्यता है कि इसी दिन भगवान राम ने रावन का वद किया था इस दिन लोग शाम को एक बड़े मैदान में एकत्रित होकर रावन उसके भाई कुम्भुकर्ण और पुत्र मेगनाद क के पुतले जलाते हैं। अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ मिठाईयों का आदान प्रदान करते हैं। वे रात को पठाके छोड़ते हैं और मजा लेते हैं। इदूल फित्र एक मुस्लिम त्योहार है। इस दिन मुस्लिम मस्जिद में प्रार्थना करते हैं और अपने दोस्तों को अपने घर खुशिया मनाने के लिए बुलाते हैं। गुरुपर्व सिखों द्वारा मनाया जाता है। इस दिन सिख गुर द्वारा जाते हैं, प्रार्थना करते हैं, कार सेवा करते हैं और गरीबों के लिए लंगर का आयोजन करते हैं। फसलियत योहार आइए अब फसलियत योहारों की तरफ ध्यान दें। भारत के विभिन भागों में फसल की कटाई के समय फसलियत योहार मनाये जाते हैं। ओनम, पोंगल और लोहडी कुछ प्रसिद्ध फसलियत्योहार हैं। ओनम केरला का फसलियत्योहार है। इस्तयोहार के दौरान घर पर पकवान बनाये जाते हैं, खेल खेले जाते हैं और सरपीली नौका दौर में भाग लिया जाता है। पोंगल तमिल नाडु का फसलियत्योहार है। इस्तयोहार के दौरान लोग अपने घरों को सजाते हैं और प्रचुर मात्रा में फसल होने के लिए सूर्य भगवान की पूजा करते हैं। लोहडी पंजाब का फसली यत्योहार है। इस दिन अलाव जलाते हैं और अग्नी देवता को धन्यवाद स्वरू नई फसल की भेंट चड़ाते हैं। और बाल दिवस कुछ राश्ट्रिय त्योहार हैं। धार्मिक त्योहार विभिन धर्मों के लोगों द्वारा मनाय जाता है। हैं। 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 हैं।